आज मैं आप लोगों के साथ चिकन जाली कबाब की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं तो वह जट पर बनती है और मज़ेदार भी है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यह देखें मैंने 300 गिराम चिकन का कीमा लिया है इसको दोकर अच्छे से नितार कर लेंगे दो अंडे जाएगे इसके लिए एक छोटा प्यास बारिक चॉप करके लेंगे एक टीस्पून अद्रक रसन मिर्ची का पेस्ट एक टेबल स्पून चावल का अटा है हरा दनिया ले हाफ टीस्पून काली मिर्चो का पावडर और नमक लेंगे स्वादा नुसार तब सारी चीजें कीमे में मिक्स करके रेडी करेंगे इदेक एक बाल में बड़े बाल में मैंने कीमे को एट किया है अब इसके अंदर हम लोग सारे मसार डालेंगे अध्रक लसन मिर्ची का पे गरम मसाला पावडर काली मिर्च का पावडर हरा धनिया और ब्रेट करम अब इस सारी चीजें अच्छे से मिक्स करके लेंगे हाथ से इसको एक दस मिनट के लिए इसे ही छोड़ेंगे तब तक हम अंडों को फेट कर लेंगे यह अंडे मैंने तोड़ कर लिए अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे एक चुटकी जितना अरे जो आटा है चावल का उडा रेंगे अगर आपके पाद चावल का आटा नहीं है तो आप कॉन फ्लॉर डाल सकते हैं इसमें इससे जाली बनती अच्छी जाली कबा बना रहे हैं और इसमें थोड़ा अंडा ज्यादा लगता है अब इसको अच्छे से फेट कर लेंगे अटा अच्छे से मिक्स होना चाहिए यहीज दुझे मैं एले को अच्छे से इस तरह से फेट कर लिया है उसमें आटे के लंसने होना चाहिए जो आटा हमने और पविसर कने रखेंगे अर्हें इसके कबाब बनाने शुरू करेंगे आपको जितने बड़े बनाने इसाब से ले लो आप जैसे बनाते हैं इस तरह से बना कर लेंगे मीडियम साइज के बना रूमें इस तरह से बॉल बनाएंगे और उसको चप्टे करेंगे आप अपने इसाब से बनाओ आपको जैसे बड़े चोटे चाहिए इस तरह से सारे बना के रेडि करेंगे देखे तेल हमारा करम हो गया सारे कबाब मैंने बना के लिए थे अब इसको अच्छे से अंडे में डीप कर रहा है ग्यास का फ्लेम मेडियम रखेंगे अच्छे से अंडे में डीप करके इस तरह से डालेंगे जितना अच्छा डीप करेंगे वो जाली बनेगी अंडे की अब इसको दो मिनट इसी तरह रखेंगे थोड़ा सा इसको अभी इसी तरह टर्ण करेंगे अब अब यह जो अंडा है इसको हाथों पर इस तरह लेंगे इसको इस तरह डालना है और यह जो इसका से जाली बनी है इसके उपर डालेंगे कबाप के उपर इस तरह से अब इसको पल्टी करेंगे यह मैंने पल्टी करके लिए आए पल्टी करने के बार फिर एक बार इसको इसको इसके उपर अंडे डालेंगे थोड़ा इस तरह दूर दूर रखेंगे और जो साइट में जाली आती है यह कबाप के उपर डालते जाएंगे इस तरह से अब इसको उठाकर इस पर इस तरह डालेंगे यह देखें इस तरह से अब इसको शेखने देंगे मीडियम फिल्म पे फिर इसको एक बार पल्टी करेंगे क्योंकि चिकन हमारा कच्छा है तो उसको मेडियम फिल्म पे फ्राइ करना है इसका कलर चेंज होने तरह अच्छे से फ्राइ करके लेंगे अब देख सकते हैं इस तरह से अंडे की जाली बनना चाहिए कबाव अच्छे से फ्राइ हो गए है जाली आप देख सकते हैं अंडे की जाली इसकी बनती है इसका टेर निगतार के अच्छे से निकालेंगे और वाकिकी सारे भी इसी तरह फ्राइ करके लेंगे यह देखें हमारे चिकन जाली कबाब बन के तैयार है इस रम्दान स्पेशल है रम्दान में जरूर इसको बनाना वो दासाना टेस्टी बनते देगे मैं आपको बदा देते हूं नजदिक से जादी इस तरह से बनती है इसको आप हारी चटनी पुदिने की चटनी या केचप के साथ भी खा सकते हैं और बनाने में एक दम आसान है चटपट बन जाते हैं तो चलिए अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइ देखी